हलो एवरीवान, एस्ट्रो विद एम सिंग में मैं एम सिंग आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ जैसा कि आप सभी को पता है कि हम साल 2024 में इंटर कर चुके हैं सो नए साल की आप सभी को बहुत बहुत शुब काम नाए आज मैं जो वीडियो बना रही हूँ ये कन्या लगन वालों के लिए साल 2024 क्या गुड नियूज, क्या ब्लेसिंग्स और क्या वार्निंग्स लेकर आ रहा है इस पर ये वीडियो है, पूरा वार्शिक राशिफल है जन्वरी से लेकर दिसंबर तक हर महीने की प्रडिक्शन मैं इस वीडियो में करूँगी तो शुरू करते हैं गाईस, अगर आपका लगन कन्या है तो कन्या लगन वालों के लिए केतु देखे आपके लगन में ही रहेंगे पूरे साल राहू आपके साथवे घर में रहेंगे सब्तमभाव में जो की आपके विवाह का स्थान है आपके स्पाउस की एनरजी साथवे घर से देखी जाती है और साथवे घर में राहू बैठे हैं इसके अलावा शनी पूरे साल कुम्ब राशी में छटवे घर में बैठे रहेंगे इसका मतलब कि शनी अपनी जगापर ही रहेंगे राहू अपनी जगापर ही रहेंगे और केतु अपनी जगापर ही रहेंगे पूरे साल, गुरू आपके आठवे घर में है और गुरू एप्रेल तक आठवे घर में रहेंगे ठीक है, उसके बाद इनका ट्रांजिट हो जाएगा, तो शुरू करते हैं जन्वरी महिने से, जन्वरी महिने में देखे आपके चौथे भाई में, 4th house में Sun and Mars का कंजुंचन है Sun and Mars 4th house में आपको कही न कहीं से देखिए, strong बनाएंगे आप property ले सकते हैं property खरीद सकते हैं इवन आपके घर का माहल थोड़ा सा क्योंकि ये दोनों ही fiery planets है, तो यहाँ पर आपके घर का माहल थोड़ा गरम हो Sकता है, हो सकता है किसी ने किसी बात पर बहस हो जाए मदर की हेल्थ का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है किसी भी तरह की आर्गयूमेंटस से बचना है, ठीक है थार्ड हाउस में वीनस और मर्करी की एनरजी है, मर्करी देखे की communication को denote करा है third house communication का है छोटे भाई बहनों से मुलाकात हो सकती है छोटे भाई बहनों के साथ अच्छा time spent हो सकता है communication पर focus करिएगा communication से किसी को दिल न दुखे किसी को hurt न हो इस बात का ध्यान रखिएगा workplace पर भी अपने जो भी आपके staff है या आपके उपर कोई senior है तो उन से communication पर आपको ध्यान देने की जुरुत है overall आपके लिए बहुत harmonious energy रहेगी जनवरी के महिने में बहुत जादा lovable energy है आपको administration में अगर आप try कर रहे हैं अगर आप किसी government job के लिए try कर रहे हैं higher authoritative positions के लिए try कर रहे हैं जनवरी महिना आपके लिए बहुत अच्छा है बात करें फर्वरी महिने की तो फर्वरी महिने में शुक्र, मंगल और बुद्ध तीनों आपके चौथे घर में रहेंगे ठीक है वीनस, मार्स, मर्करी का conjunction यहाँ नजर आ रहा है fourth house में तो यहाँ पर देखिए सबसे important चीज जो है वो यह है कि अगर आप शादी के लिए रिष्टे देख रहे हैं तो यहाँ शादी के strong योग बनते हैं या तो आपका love marriage, love come, marine marriage या marine marriage जिस तरह से आप शादी करना चाहते हैं यहाँ पर बहुत strong chances हैं यह भी हो सकता है कि अगर आपके माता पिता शादी के लिए convince न हो रहे हो तो इस महिने में convince हो जाए सूर्य आपके fifth house में रहेंगे तो अगर आपके बच्चे हैं तो यहाँ पर बच्चों को किसी तरह की recognition मिल सकती है किसी तरह का उनका जो speech है वो काफी powerful हो सकता है कुछ creativity में उनका मन लग सकता है अगर बच्चे नहीं है तो आपका किसी creativity में मन लग सकता है आप किसी situation में risk ले सकते हैं कोई daring काम आप कर सकते हैं या कुछ achieve करना चाह रहे थे बहुत time से तो वो आप achieve कर पाएंगे इवन आपको इस time period में name, fame, recognition भी receive हो सकती है viral से थोड़ा सा आपको बचने की जरुरत है skin infection, viral infection, digestion issues आपको हो सकते हैं बात करें कन्या लगनवालों के लिए March का महिना कैसा रहेगा तो March में देखिए Venus और Mars 5th house में आ जाएंगे 5th house देखिए आपके प्रेम का भाव है आपके boyfriend, girlfriend जो भी आपके love life, love affairs है तो Venus और Mars एक साथ जब आ जाएंगे तो यहाँ पर divine energies आपको एक तरह से blessings देते हुए नजर आ रही है love life में तो अगर आप किसी से प्रेम करते हैं आपके लिए महिना काफी अच्छा हो सकता है काफी जादा romantic हो सकता है यहाँ पर गुसे से और argument से अपने relation को खराब होने से आपको बचाना है किसी भी तरह से ego नहीं होना चाहिए 6th house में Saturn और Sun का conjunction है Mercury के साथ यहाँ पर definitely आपको दुश्मनों से सतर करने की जुरत है competitions face करने पड़ सकते है यहाँ लेकिन जीत आपकी होगी क्योंकि सूर्य चटवे घर में है राजा स्वयम चटवे घर में है तो यहाँ पर भले challenges आएंगे आपके life में थोड़ी health problem भी आ सकती है थोड़ी आपके काम की speed slow हो सकती है लेकिन चीज़े आपके favor में आ जाएंगी बहुत जादा मीठा खाने से बचेगा इस time period के अंदर हो सकता है कि आप कहीं न कहीं travel करें travel indicated है March के महिने में long journey हो सकती है short journey हो सकती है बट किसी तरह की journey यहाँ पर plan कर सकते है आते हैं अप्रेल के महिने में कन्या लगनवालों के लिए तो अप्रेल के महिने में छटवे घर में शनी की energy है तो शनी के साथ-साथ यहाँ पर मैं बता दूँ आपको बहुत जादा possibility है कि दुश्मन किसी तरह का आपको trigger कर सकते हैं लेकिन आप जीट जाएंगे क्योंकि साथ में mangal की vibration भी है competitions में आप success अचीव कर सकते हैं चीजें जो रुकी हुई थी जो slow थी March में वो आगे बढ़ेंगी fast pace पर आगे बढ़ेंगी competitions में अच्छे results आपको मिल सकते हैं 7th house में देखे ग्रहन दोश है यहाँ पर सूरे राहू वीनस की conjunction है तो 7th house में आपको अपने business partnership legal partnership या married life में थोड़ा सा problem देखने मिलेगा अप्रेल के महीने में ग्रहन की energy है तो तब्यत खराब हो सकती है spouse की या जिन से भी आप रेम करते हैं उनके साथ आपकी किसी तरह की argument हो सकती है या चीजें किसी शक की वज़से खराब हो सकती है तो इस time period में आपको अपने relationship पर बहुत focus रहना है अगर आप single हैं शादी के बारे में सोच रहे हैं तो इस महीने में हो सके शादी postpone हो सकती है डीले हो सकता है या शादी में किसी तरह का break लग सकता है 8th house में guru और mercury की energy है तो यहाँ पर देखें अगर आप कोई higher learning के लिए try कर रहे हैं education में आप कुछ achieve करना चाहते हैं कोई विद्याएं आप सीखना चाहते हैं आपके लिए ये महीना बहुत अच्छा है public की तरफ से किसी तरह की recognition आपको मिल सकती है किसी guru की guidance को follow जरूर कीजेगा अगर आपके life में कोई guru है तो उनको जरूर follow कीजेगा मई महीने की बात करें कन्या लगनवालों के लिए मई के महीने में मार्स राहू और मरकरी का conjunction है सेवन्थ हाउस में तो यहाँ देखिए अंगारक योग बन रहा है बिलकुल energy ऐसी रहेगी जैसे कि अगर प्रेम है तो सीमा पार्क हो जाएगा situation इतना ज़ादा प्रेम आप दोनों के बीच में बढ़ सकता है कि आप rules break कर दे आप अपनी मर्जी से शादी कर ले court marriage कर ले या other cast other traditions में भी आप rule break करने के लिए ready हो जाएँ इस तरह का प्रेम यहाँ पर जगेगा और अगर ये चीज़े आपकी birth chart में negatively act करती है तो यहाँ पर बहुत ही खराब तरीके से चीज़े खराब हो सकती है रिष्टे तूट सकते है business partnership तूट सकती है तो ऐसी situation में आपको हनुमान 40 का मई मंत में जरूर part करना चाहिए गुरू देखिए मई के मईने में transit कर जाएंगे आपके नौवे घर में ठीक है किसी तरह की risk लेने से बचिएगा अगर आप किसी तरह की sports field से है या किसी तरह की ऐसी profiles में है जो uniform वाली profiles है जैसे police है, army है, navy है, doctor है, engineer है, law है इस field से हैं तो इसमें आपको किसी तरह की recognition इस महीने में मिल सकती है शादी होने के भी अगर आप try कर रहे हैं तो इस महीने में योग बनेंगे लेकिन बहुत सोच समझ कर इस महीने में रिष्टा जोड़िएगा आते हैं जून महीने में तो कन्या लगने वालों के लिए जून का महीना कैसे रहने वाला है सेवन्थ हाउस में देखे राहू और मार्स की एनरजी अभी भी है नौवे घर में गुरू के साथ सूर्य आ चुके हैं शुक्रा आ चुके हैं बुद्धा आ चुके हैं भागेस्थान में देखे सूर्य का आना भागेस्थान में गुरू पहले से हैं और शुक्र और मरकरी का आना यहां पर देखे अच्छा है आपको कोई न कोई सिद्ध पीट पे आप यात्रा कर सकते हैं इश्वर की ब्लेसिंग्स इश्वर का आशिरवाद आपको मिल सकता है कोई आप अगर आप एजुकेशन लेना चाह रहे हैं स्पिरिच्वालिटी में अगर आप इंट्रेस्टेड हैं तो यहां किसी स्पिरिच्वल यात्रा पे आप जा सकते हैं कोई स्पिरिच्वल नौलेज आप गेंड कर सकते हैं साथी साथ पिता और माता की हेल्थ का आपको थोड़ा सध्यान रखना है इस टाइम पिरिएड में इवन आपके स्पाउस अगर हैं तो उनकी भी हेल्थ का इस टाइम पिरिड में थोड़ा सा ध्यान रखिएगा यहां पर बहुत जादा पॉसिबिलिटी है कि आप अगर हायर लर्निंग के लिए ट्राइ कर रहे हैं आप फॉरण जाना चाहते हैं पढ़ने के लिए या किसी दूसरे स्टेट में ज चूकर का कंजंक्षन है सन और वीनस जब एक साथा आ जाएं तो पॉर्फुल लोगों का सपोर्ट आपको मिल सकता है गॉर्णमेंट का सपोर्ट मिल सकता है गॉर्नमेंट जौब के लिए ट्राइ कर रहे हैं तो यहांपर फॉसकता है अगर आप politics में आना चाह रहे हैं, तो यहाँ पर politics आपका strong हो सकता है, politician बनने के strong योग बन सकते हैं, एट में mangal की energy है, तो यहाँ पर थोड़ा सा travel के दोरान या चोटे-मोटे cut burn इससे आपको थोड़ी तकलीफ हो सकती है, तो इसका simple उपाय है कि अगर आप जुलाई महिने में जा जाए, ठीक है, अगर hospital जाना ही है, तो आप अपने से ही चले जाएए, ताकि ये चीज़ें जो हैं, जो कुछ गलत होकर जाएं, उससे better है कि अपने से चले जाएं, ये भी एक बहुत अच्छा उपाय है, ऐसे situation में जुलाई महिने में हनुमान 40 का साथ बार पार्थ जरूर करें, डेली, अगस्त की बात करें, कन्या लगनवालों के लिए, तो बारववे घर में देखें, वीनस और मरकरी की एनरजी है, यहां पर बेफिजूल के खर्चों से आपको बचना है, ठीक है, आपका focus थोड़ा सा डगमगा सकता है, आप, जैसे for example, आपको exam है, लेकिन आपका focus कहीं और है, या आपका focus love life पे है, अपने boyfriend या girlfriend पे है, तो ऐसी situation से आपका concentration issue हो सकता है, इसके अलावा, communication आपका बहुत fluent रहेगा, इस time period में, communication आपका काफी अच्छा रहेगा, आप अपने communication से काम बना भी सकते हैं, और अगर यहीं पे आपके bird chart में venus debilitated है, या mercury debilitated है, तो आपके communication से आपके कर्म बिगड़ भी सकते हैं, तो इन चीजों पर आपको अगस्त के महीने में बहुत ध्यान देना है, आपके lab भाव में, gains के house में सूरे बैठे हुए हैं, तो यहाँ पर आपके friends के थ्रू, आपके पिता के थ्रू, किसी powerful government officer के थ्रू, आपको help मिल सकती है, gains हो सकते हैं, नौकरी लग सकती है, reference से, यह चीज़े आपको इस महीने में दिख सकती हैं, गुरू आपके भागयस्तान में है, यहाँ पर और गुरू के साथ मंगल की energy है, तो कुछ न कुछ देवियर शक्तियों का आपको help मिलेगा, कुछ न कुछ आपके जो बिगडे काम है, वो suddenly बन जाएंगे, आपको समझी न आएगा कि अरे इतनी खराब situation थी, अचानक से चीज़ें ठीक होने लगी, किसी का support आपको मिल सकता है, आते हैं September महिने में, तो कन्या लगनवालों के लिए शनी यहाँ पर देखिए, वकरी energy में है, मंगल आपके 10th में मरकरी 11, सूर्य आपके 12 घर में है, वीनस केतू के साथ लगन में बैठे हैं, तो सबसे important जो चीज़ें देखिए, अगर आप army में try कर रहे हैं, या police में try कर रहे हैं, sports में अगर आपका interest है, या sales and marketing में interest है, तो यह महिना आपके लिए बहुत अच्छा है, साथी साथ, पिता में बहुत जादा आपका खर्चा हो सकता है, इसके लावा वीनस केतू के साथ बैठे हैं, देखिए, love life में इस महिने में आपको थोड़ा aware रहना है, कोई ऐसी बात मत करिएगा, जिससे की चीज़ें cut off हो जाएं, रिष्टा तूट जाए, break up हो जाए, no contact में चले जाएं, अगर आप single हैं, तो कोई ऐसा व्यक्ति जिसके साथ आपका past life connection है, आपके life में इंटर कर सकता है इस महिने में, बात करें October महिने की, तो कन्या लगनवालों के लिए October का महिना सूर्य केतू मरकरी का conjunction है, powerful conjunction है, बहुत सारी opportunities के दवार open होंगे, आपको अगर ऐसा लग रहा है कि या jobless है, job नहीं मिल रही है, या business किस चीज का करें, क्या करें, job करें या business करें, या private job करें या government job के लिए try करें, तो यहाँ पर आपको देखिए help मिलेगी, यहाँ पर आपको कहीं न कहीं से कोई ऐसी guidance मिलेगी, जिसके बाद जो आपका intuition कहेगा, आप उस तरफ आगे ब agreement होगा, अगर आप किसी से प्यार करते हैं और expression of love नहीं है, तो इस महीने में express हो सकता है, एक दूसरे से भावनाए exchange हो सकती है, साथ ही साथ कोई child birth से related good news इस महीने में आपको मिल सकती है, इसके अलावा आप खुद के उपर काफी खर्च कर सकते हैं, अपना new dresses खरीदना, spa क कराना, beauty parlor में जाना, या बहुत जादा self love की energy रहेगी, आपको अपने उपर ही सारा focus रहेगा, self centered हो सकते हैं, अपने घर के लिए कुछ सामान खरीदना, renovation कराना, ठीक है, इस तरह की आपकी energy October के महीने में हो सकती है, अब November के महीने में अगर हम आते हैं, तो कन्या लगनवा के लिए third house में mercury बैटे हैं, देखिए third house mercury का अपना घर है, काल पूरुष के कुंडली के according, तो यहाँ पर आपकी speech बहुत powerful होगी, और mercury वीनस के साथ बैटे हैं, तो यहाँ पर देखिए, औरतों से आपको किसी तरह का benefit हो सकता है, हो सकता है कोई lady आपको support कर दे किसी काम में और आपका कोई काम बन जाए, या आपकी जो boss हो वो lady हो सकती है, अगर lady आपकी boss है, तो communication पर आपको बहुत focus करने की जरुरत है, यहाँ पर छोटे भाई बैनों के साथ आपका काफी अच्छा male जोल हो सकता है, एक harmonious relationship इस महिने में दिख रहा है, तो मुलकात हो सकती है काफ Definitely यहाँ पर आपको कोई भी investment करने के पहले एक बार सोचने की जरुरत है, अगर आपने loan लिया हुआ है या health issues है, तो यह महिने में आपको ज़्यादा सतर करने की जरुरत है, मंगल आपके दिखिए 11 घर में रहेंगे, तो यहाँ पर lab भाव में मंगल की energy है, तो जो भी हैं रुकी हुई थी, speed up होंगी, चीजों को आप अगर बहुत सोच सोच के कर रहे थे, तो यहाँ पर आप कुछ risk भी ले सकते हैं, speed यहाँ पर दिखेगी, और दोस्तों से aware रहना है नवंबर के महिने में, या तो दोस्तों के through कोई benefit होगा या नुकसान होगा, आते हैं साल के अंत, December महिने में, तो चौते घर में देखिए Venus की energy है, Venus fourth house में रहेंगे तो definitely घर में किसी तरह के मांगलिक कारे हो सकते हैं, घर में शादी विया का माहौल हो सकता है, इसके अलावा घर में किसी तरह का furniture आना, कोई नए gadgets आना, किसी तरह का खर्च घर पर हो सकता है, साथी आप अपनी वाणी से, वाणी पर आपको बहुत फोकस रहना है, और साथी साथ किसी तरह का name, fame, recognition, achievement आपको मिल सकती है, December के महिने में, promotion, growth, Mars की energy अभी भी 11th house में हैं, तो यहाँ पर आपको gains होंगे, और दोस्तों से आपको थोड़ा सा aware रहने की जुरुत है, बड़े करूंगी कि अगर आपके बड़े भाई बहन हैं, तो उनको आप बोलिएगा कि December के महिने में, even November के महिने से ही, हनुमान 40 वा का पार्ट जरूर करें, ठीक है, और थोड़ा सा हो सके तो भगवान भोले नात के दर्शन करें, ठीक है, तो इनके लिए बहुत अच्छा है, जल चलके आपको लाब देगा, तो यह थी गाईस, कन्या लगनवालों के लिए साल 2024, जन्वरी से लेकर December तक कैसा रहने वाला है, होप आपको मेरी इस वीडियो से कुछ न कुछ help और guidance जरूर मिलेगी, कितनी ये वीडियो resonate करती है month wise, आप हर महिने में इस वीडियो को और अंत में जरूर बताएगा comment section में कि आप से ये energy कितनी resonate की, thank you so much guys, take care of yourself, bye bye